हिमाचल हाई कोट ने सुखु सरकार को एक बड़ा छटका दिया है हिमाचल प्रदेश उचनी आलया ने दिल्ली में परे हिमाचल भवन को कुर्ख करने के आदेश दे दिये है दिल्ली के मंडी हाउस में स्थिद हिमाचल भवन को कुर्ख करने के आदेश विजली कंपनी की रकम ना लोटाने से चुड़े केस में दिये गए है अदालत ने विजली विभाग के प्रधान सचिव को इस मामले में फैक्ट फाइंडिंग जांच के आदेश भी दिये हैं ताकि उन अधिकारियों की जिम्बेदारी तै की जा सके जिनकी लापरवाई से ये स्थीती बनी है अब इस मामले में नेता वेपाक्ष जैराम ठाकुर की प्रतिक्रिया भी सामने आई है उन्होंने इस कारय को निंदनी अब बताया है आईए सुनते हैं जैराम ठाकुर इस मुद्धे पर क्या कह रहे हैं जहां जो सेली प्रोजेक्ट का ये फैसला आया है और उसमें हिमाचल भवन मंडी हॉस्ट जो मंडी ए दिली में पढ़ता है तो एक ऐसा एक जो हमारे हिमाचल के लिए हिमाचल का तो गर्व है जनके दिली में अगर हिमाचल का दिल है तो तो हिमाचल भवन है कोई भी हिमाच ली जाता है तो गर्व के साथ वहां जाता है उसकी ही निलामी की नौबत आगी है और वो 64 क्रोड रुपे का पैसा आगे बढ़कर के लगए 500 क्रोड रुपे करीब पहुंच रहा है ऐसी स्थिती हिमाचल प्रदेश की आज से पहले कभी नहीं आई पहली बात कोड के मामलों क भी सरकार गंबीता से नहीं ले रही है और एक के बाद एक फैसले जो हिमाचल प्रदेश में जो हो रहे हैं जिसके कारेश सरकार की फजियत होती जा रही है आर्थिक तंगी का दौर है इसमें यहाज से नहीं कई वर्शूं से है लेकिन इससे तो सच मुछ में पुरा हिमाचल भावन की निलामी हो गई तो आने वाले समय में तो स्थिती यह आएगी कहीं सची वाले की निलामी ना हो जाए विधान सभा के विधान सभा को इसके पास अब को गिरवी नहीं रखना पड़ जाए यह स्थिती बन गई है हिमाचल प्रदेश की यह चिंता का विश बात करने चाहिए थी रास्ते निकलते हैं जब बैठते हैं ना वो किया न ये किया आखिरकार हिमाचल प्रदेश के लिए बहुत दुकत ख़बर है कि दिल्ली में हिमाचल भवन जैसा एक प्रेस्टीजियस हमारा एक स्थान जो है वो भवन जो एतिहासिक दिश्टी से भी हम प्रजेक्ट बनना था और इस प्रोजेक्ट में पहले भी ऑपृटरिशन के प्रदेश सरकार को कमपनी की ओर से जमा कि गई 64 करोर रुपे की अप्परंट मनी 7 प्रतिशत ब्याज के साथ लोटाने का आदेश मिला था लेकिन हिमाचर प्रदेश सरकार में कोर्ट के सादेश की अभेलना की गई जिसके बाद ब्याज समेट ये राशी बढ़कर 1.500 करोर पहुंच गई हिमाचर प्रदेश हाई कोर्ट ने 15 दिन के अंदर जाज़ पूरी करने के लिए कहा साथी इस रिपोर्ट की अगली तारीक को अधालत में पेश करने के लिए भी कहा गया है इस मामले की अगली सिल्वाई अब 6 तिसंबर को होनी है अधालत का कहना है कि इस पूरे मामले में पता लगाया जाना ज़रूरी है क्योंकि फिर बयास के दोशी अधिकारी या अधिकारियों या करम चारियों से व्यक्तिकत रूप से वसूले की अधेश दिये जाएंगे इस पर CM सुख्धो की भी सफाई सामने आई है उनका इस मुद्दे पर क्या कहना है आई आपको सुनाते हैं लगे या न लगे उस पाल्षी में किलिर है हमने आप एक रिजर्व प्राइस पर मेगा वाट जैसे दस लाख रफ रिजर। र्फ प्राइश है उसके खिलाब है खरकार gained बता दे कि साल 2009 में सरकार ने कंपनी को 320 मेगावाट का बिचली प्रोजेक्ट अबंटिक किया था और यह प्रोजेक्ट लाहॉल स्पीटी में लगाया जाना था सरकार ने उस समय प्रोजेक्ट लगाने को बियारो को सड़क निर्मान का काम भी दिया था और समझोते के मताबिक सरकार ने कंपनी को भी मूलबूत सुविधाय उपलब्द करवानी थी ताकि कंपनी समय पर प्रोजेक्ट का काम शुरू कर सके लेकिन ऐसा हो नहीं पाया कंपनी ने साल 2017 में एक रिट याचिका दायर की और कंपनी ने कोट को बताया कि सुविधा ना मिलने की बज़े से कंपनी को प्रोजेक्ट बंद करना पड़ा और ये प्रोजेक्ट वापिस सरकार को दे दिया गया इस पर सरकार ने अपफरंट प्रीमियम को जब्द कर लिया सुनवाई के दुरान ही 64 करोड के अपफरंट प्रीमियम के भुकतान के आदे इश्चारी किये गए हैं राजे सरकार ने कोड के फैसले के खिलाफ LPA भी त्यार करती है अब देखना होगा कि दिल्ली में बने हिमाचल भवन की निरामी होती है या सुखु सरकारी से बचा लेगी